फ्रेंड्स, जल्दी ही reliance अपने jio 4G laptop को लॉन्च करने वाला है। अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या होगी reliance jio 4G laptop की प्राइस, क्या होंगे इसके स्पेसिफिकेशंस, कब तक ये लॉन्च हो जाएगा और कैसे आप इसे बुक कर सकते हैं या ऑर्डर कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको देखना होगा इस वीडियो को। दोस्तों, मेरा नाम है anuj, आप देख रहे हैं techno breaks. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। फ्रेंड्स, reliance jio laptop में आपको कई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फीचर्स मिल सकते हैं, जैसे कि ये ऐसा फर्स्ट laptop होगा इंडिया में जिसमें आप सिम कार्ड यूज़ कर सकते हैं और इसका मतलब ये होगा कि आपको अब इंटरनेट चलाने के लिए इस laptop में वाईफाई नेटवर्क की या लैन केबल की जरूरत नहीं होगी। अगर फ्रेंड्स बात करें इसके technical स्पेसिफिकेशन की या कंप्लीट technical स्पेसिफिकेशंस की, तो आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि इसका डिस्प्ले होगा 13.3 इंच का, जो कि होगा फुल HD display. अगर जो कि तरीके का HD display MacBook Pro भी प्रोवाइड करता है। अगर इसके डिस्प्ले के एस्पेक्ट रेशियो की बात करेंगे तो वो होगा 16:9 का। इसका मतलब आपको 1920:1080 का डिस्प्ले मिल सकता है आपके इस laptop की स्क्रीन पर। इसके अंदर आपको फुल HD cam web cam भी अवेलेबल होगा, जिससे आप बेहतर वीडियो कॉल्स को कर पाएंगे। अगर बात करें इस laptop के कीबोर्ड की स्टाइल के बारे में तो वो होगी चिकलेट स्टाइल, जिसमें एक डेडिकेटेड नंबर पैड आपके लिए अवेलेबल होगा। इस laptop में आपको सरप्राइजिंगली कोई कूलिंग फैन नहीं होगा। बॉडी बनी है मैग्नीशियम अलॉय के मटेरियल से। इस laptop का वेट काफी कम होने वाला है, 12.2 mm की इसकी थिकनेस होगी और बताया जा रहा है कि इसका वेट होगा सिर्फ 1.2 kg। अगर laptop की प्रोसेसिंग स्पीड्स या प्रोसेसिंग कैपेबिलिटीज की बात करें तो इसके अंदर लगा होगा Intel Pentium quad core processors और इसमें मिल सकता है आपको 4 GB की रैम। अगर बात करें इसकी स्टोरेज कैपेसिटी की तो आपको 64 GB का eMMC storage इसके अंदर मिलेगा, साथ ही 128 GB का SSD storage भी आपको मिल सकता है, जिससे आप अपने डेटा को बेहतर तरीके से स्टोर कर पाएंगे। फ्रेंड्स, अगर बात करें इस laptop की कनेक्टिविटी स्लॉट्स के बारे में या ऑप्शंस के बारे में तो इसके अंदर आपको मिलेगा 4G VoLTE technology enabled, साथ ही आपको मिलेगा ब्लूटूथ 4.0। अगर बात करें वाईफाई कनेक्टिविटी के बारे में तो आपको इसके अंदर वाईफाई इनेबल्ड होगा, साथ ही USB के 3.0 वर्जन के 2 पोर्ट्स आपको मिलेंगे। साथ ही आपको माइक्रो HDMI port भी अवेलेबल होगा, साथ ही साथ माइक्रो SD card slot भी आपको इसमें मिल जाएगा। ऑफिशियली अभी reliance jio ने इस laptop की प्राइस के बारे में कुछ कमेंट नहीं किया है, लेकिन आप इसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं 15,000 के अराउंड हो सकता है। फ्रेंड्स, अगर इस laptop के राइवल्स की बात करें या कंपटीशन की बात करें तो इस laptop का सीधा कंपटीशन है Xiaomi के Mi Notebook Air के साथ। Xiaomi का Mi Notebook Air recently ही चाइना में लॉन्च हुआ है, जो कि reliance 4G laptop की तरह ही सेल्यूलर सिम्स को सपोर्ट करता है इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए। तो अब ये देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि reliance jio किस तरीके से इंडिया में परफॉर्म कर।
और आखिर वो किस तरीके से Xiaomi के Mi notebook Air को पीछे छोड़ता है। फ्रेंड्स, अगर आप reliance jio के laptop की बुकिंग से रिलेटेड जानकारी चाहते हैं तो आप प्लीज़ इस बात का ध्यान रखिए कि अभी मार्केट में जो भी reliance laptop की बुकिंग हो रही है वो स्कैम है या फेक है। reliance jio ने अभी तक इसके ऊपर कोई भी ऑफिशियल कमेंट नहीं की है, ना ही कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन शेयर की है। इसका मतलब जो भी वेबसाइट्स अभी आपसे 5000 रुपीज़ लेके reliance jio के laptop की बुकिंग का वादा कर रहे हैं या प्रोमिसेस कर रहे हैं वो सब गलत है। तो प्लीज़ आप ऐसे किसी भी स्कैम में मत फंसिएगा। साथ ही आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए जिससे वो भी इस तरीके के स्कैम में फंसने से बच सकें। दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए आप जुड़े रहिए techno breaks के साथ। आपको ये वीडियो कैसा लगा, क्या ये जानकारी आपके लिए सचमुच यूज़फुल रही, ये सब बताने के लिए आप कमेंट्स का जरूर इस्तेमाल करें। दोस्तों, इस वीडियो को देखते रहने के लिए और techno breaks को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।